असलाम अलेकुम जी स्टूडेंट्स आ जैसी सेकंड लास्ट पार्ट तहकीको तनकीद वाला पोर्शन करागे इदे वेज़ कोल पांच सब टापिक्स ने यानि पांच क्रेटिसिजम दियां किताबा ने ओना दा अनेल्सिज या तजिया करना है या उना दे तनकीदी नोट लेखना है या उना दा क्रेटिकल अनेल्सिज करना है पिछले पंच साल विच यानि 2015 विच स्लेबस चेंज होया सी 2016 विच फस्ट टाइम नमे स्लेबस दे मताबिक एग्जैम होया सी ओदे विच एग्जैमिनर ने 2016 तो लाएके वी उन्नी तक एक एक क्वेस्चन देंदा सी इस पार्ट विच हो ते मुस्टली स्टूडेंट्स है पार्ट पूरा स्केप कर देंदे सी क्योंकि याद करन वालियां कुछ किताबादे ना कुछ रटालान वालियां चीजां सी ते थोड़ा ज़रा खुश्क टापिक सी और दूसरा पेपर वेच अच्छी खासी चाहे सुन्दी सी जदी वज़ातों आप पार्ट स्केप कर देता जांदा सी लास्ट टाइम दोजार वी दे वेच उने इस पार्ट चो दो क्वेस्टन ले लेने इसा मतलब है वे कि उन्ने ट्रेंड चेंज कीता है यानि एक्जैमिनर दो पता सी कि स्टूनेंट है स्केप कर देने लियाज आउने दो क्वेस्टन सोला सोला नंबर दे एदे वीच हो सेट कीते बती नंबर दा और कोई जाहर है थे इन चार अब्जेक्टिव भी होंगे पैंती नंबर दा पेपर इस पार्ट वीच हो दे दिता सो इस पार ही इन उसकेप नहीं करना क्योंकि आम दोर दो जला ट्रेंड चाल जाए और चलदा रहनदा है मेबी आहिंदा भी इकी वाले पेपर वेच भी ये दे विचों दो क्वेस्टन लेले बारहल पांज टापिक्स ने पंज़े ही असी आज वेखा गे इससे ही एक रिकार्डेड के लिप दे वेच तुसी पांज लेक्चर वेखोगे क्योंकि है सिरफ सेल्फ स्टडी, सेल्फ रेडिंग टापिक ने मैं गाइडलाइन देयागा जिदे तो तो अनुँ अंदाजा हो जाएगा के तुसी किस तरह है टापिक तियार करने ने तो अनुँ अगर मुश्कल लगन पांच टापिक कठे है ते तुसी वो पोज करके एक एक टापिक भी सून के तियार कर सरदे हो तो अड़ी ते डिपेंड करता है तो अड़ी मर्जी जी किताब दा सब तो पहला टापिक अगवाई किताब पेज नबर 375 टापिक दा ना चातियां शरीफ कुजाई साथ दी किताबे तनकीद दी किताबे क्रिटिसिजम दी किताबे ते नफसियाती तनकीद दी किताबे यनि तनकीद दे क्रिटिसिजम दे अलग अलग स्कूल आफ थार्ट्स ने जना विच्छों मिसाल देता हुरते, रुमानवी तनकीदे, मार्कसी तनकीदे, तश्रीही तनकीदे, एमरानी तनकीदे, इसे तरह नफसियाती तनकीदे, जमालियाती तनकीदे, होर भी काफी सारिया किसमा ने, एज़री पूरी सब्सक्राइब दोजार सोला ते दोजार सतारा ते दोजार उन्नी तेना साला में चाह क्वेस्चन आया है श्रीफ कुझाई दी चातियां नफसियाती तनकीद दे किताबे तो अड़ा इस बारे की ख्याल है देखो ज़रा question attempt करन दा तरीका जिस तरह सी पिछले topic पड़े ने किसी सब तो पहले उस personality दा तारफ देने हैं इदे वेच वे उससे तरह ही तारफ दे आगे शरीफ कुझाई साब दी इलमी अद्बी शक्सियत ने और उना दी शक्सियत दे कई पहलू ने ओ इक को वे ले सब्सक्राइब यानि क्रेटिक महक्किक यानि रिसर्चर मुत्रजम टीचर एडिटर ते पंजाबी दे मन्ने पर मन्ने अदीव ने बास इनना काफी है ची सारा लिखन दी लोड ने objective वेच बाकी चीज़ां जड़ियां जरूरी नो दे दितिया ने एथे भी दास देना आम तो और दे objective ची पोच लेंदा है क्योंकि है पंजाबी नजम दा सब तो पहला शायर है ऐसी अहमद राई टापिक पड़े आसी मैं तो अनो दे विजदास देता सी के सब तो पहला शायर शरीफ कुझाई और जगराते इनना दी किताब है जद के साड़े सले बस जड़ा शायर शामिले अहमद राई ओ दूसरा शायर नजम दा लेकिन क्या में पाकिस्तान तो बात होता मजमूरा सब तो पहले शाया हो गया सी दूसरी किताब ओड़क होंदी लो ओड़क आखिरकार होंदी लो यानि रात तो बाद जलम तो बाद जबर तो बाद जलम और जबर औ सारी की खतम हो जांदी है ते सूरज तलूर हो जांदा है यानी जुल्मों से तम खतम होके ते अमन और रिजायत यानी आप्टिमिजम इदी शायरी विच सारा सानों मिलगा है दूसरे नंबर दे अलामा एक्वाल साहिफ दियां तेने किताबाने जावेद नामा इलम अलिक्त साथ दा रिकंस्ट्रेक्शन ओफ रिलिजियस थार्ट इन इसलाम एतिना जायना ने पंजाबी तर्जुमा कीता है उस तो बात याद रखना कुराने मुझे इद्धा पूरा तर्जुमा इना कीता है बस काफी यह हुई चातियां क्रेटेसिजम दी और नफसियाती तनकीदी किताब है पुछ सकता है कि चातियां किस किसम दी तनकीदी किताब है या किस तनकीदी दबिस्तान दी नुमाइंदा किताब है याद रखो नफसियाती तनकीदी किताब है एक के ना दी अंग्रेजी के ताबे उदा ना याद रखना पंजाब स्केंडेनेवियन लेंग्विज कॉंटेक्ट स्केंडेनेवियन कंट्रीज जड़े ने स्वीडन डेनमार्क इस तरह दे चार-पांज मुल्क ने और उना वेच जड़ियां जबाना बूलियां जांदिया ने उना दा और पंजाबी दाइना ने आपस वेच लिसानी राप्ता दा से आए किस तरह दा है यानि ना साबित कीता है कि बहुत सारे स्केंडेनेवियन लफ्ज जड़े ने असी पंजाबी वेच या एजटेज हूबहू बोलने है या फिर थोड़ी बहुत तब्दीली न मिया मोमद बख्ष बारे उनी सो पंताली नो न लिख्या सी फेरा सेलसला चलदा रहा उनी सो साथ नो तनकीदी मजमूना दा पूरा मजमूँआ चातियां दे नाना सामने आया इदा ना चातियां क्यों रख्या गया है उदी वजा की ये चाति दा लुगवी मतलब होंता है जांकना जांकी अचटती नजर पायराना नजर उड़दा त्यान पंची जाद नजारा दिदार दर्शन अचानक थोड़ी देर लई वेखना पजाबी आम मौवरा चलदा है चातियां मारना इनने अपनी किताब दा नाचातियां क्यों रख्या इनने अपनी वर्डिंग वेच प्री फेस वेच जिकर करते ने जिस तरह नातों भी जापदा है नाम से पता चलता है ऐ लेक कोई डूंगी पड़चोल नहीं या जड़े मजमून ने लेक मजमून डूंगी गैरी दोल यानि तनकीद नहीं निर्यां चातियां ने यानि उनने एक नमा एंगल एक नमा पॉइंट ओफ यू पंजाबी लिट्रेचर नो पढ़न दा सानू देता है चाती मारे हैं किसे दा आंग रंग जितना कू वेख्या जा सकता है उस तो वाद दावा मैं भी नहीं करता है दो किसे नहीं किसे नहीं चाती मार दे किना नग नखर आन्द ओदे बारी ज्याद बारी खी नाल तूस्य kan시면 के मह scared नहीं कर सकते quelकी नहीं कीता है उसे उनों बारीकी नल वेखिया नहीं सिर्फ एक नजर वेखिया ते एक नजर ही कहना दा जो वेख के मेनों महसूस होया है वो मैं देविच लिख देता है किताब 102 पेज ने डक्तर असलम राना साथ दा एदा देवाचा लिखिया है और किताब दा इंतसाब डेडिकेशन है ने अपने वालिद साथ देना कीती है जान हार बाप देना यानि जान जैसे जान वरगे बाप देना और देवेज कुल 15 मज़मीन शामिलने मजमून किस किसम देने एक सी बदू दे एक सी उंट ऐल लतीफा है बदू दे उंट सेराविच सफर का रेसी रात हो गई उना स्टे कीता बदू ने अपना खैमा तो उनु पता है डैजर्ट विच सेराविच रात वे ले ठंड हो जन दी बदू ने अपना खैमा लाया और खैमे विच सो गया रात सी उन्ट नो सरदी लगी ते उन्ट ने अपनी गरदन खैमे दे अंदर कीती ते बदू नो तरस आगया उन्हें किया जनवर है ठंड लाग रही है ते उन्हें उन्हें इजाज़त दे दीती यानि मना नहीं कीता सो दा ख्याल सी के चलो अभी सेरलोग आके बैठा रहेगा लेकिन थोड़ा वक्त गुजरिया ते उन्ट खैमे दे अंदर सी खैमे दे अंदर उन्हें की आना सी यानि खैमाई जड़ो पुटे आ जाना सी और बदू बार सी सो पंजाबी जबान नाल जो कुछ होया या पंजाबिया नाल जो कुछ होया ओ इस मजमून वेच उना ने बियान कीता है को जो पंजाबी दी शाइरी दे बारे पंजाबी शाइरी बारे मजमून लोरिया लोरी गीत दे साड़ा ओ दे बारे के लोरिया वेच किस किसमदा मिजाज होंदा है लोरी गीत दा, लोरियां ते थाल, ए दूसरा अलग मजमून है थाल भी साड़ा, लोग गीत भी है ते लोग खेट भी है, या बच्चियां, कुडियां, गीत या नाल थाल खेट दिया ने, या फिर वो खिदू होंता है, टाकियां दा लीरा ना पढ़ेया होया गें, और नाल खेल दिया ने, और नाल नाल गीत गांदिया ने, ये में आल माल पूरा होया थाल के देते मुखदा है, थाल है, मसलाँ वीर आया ना आके, रोटी दिती पाके, खानी होते खा, नहीते नोकरी ते जा, आल माल पूरा होया थाल, नेक्स्ट मजमून लोग गीत है, नेक्स्ट सूफियां दी शायरी है, next मुकबल दी हीर है वारस्या तो पहले पांचों बंदेया ने हीर दा किसा लिखिया है जना विच्छों एक में तो अनुदस्या सी वारस्या वाले टॉपिक विच हाफिज शा जहान मकबल ने किसा लिखिया सी उदे बारे दाने गलबात उदा अनेल्सिस इस मजमून विच कीता है वारस्या ते उस दी हीर, फिर उन्ने वारस्या दी हीर बारे मजमून लिखिया है फिर उन्ने वारस्या दे जड़ा में करेक्टर हीरो है हीर दा रांजा उन्हों एक विगड़या बाल साबित कीता है यानियो दा साइको अनैलसेज करके उन्हों विगड़या होया बाल या बच्चा साबित कीता हीर एक जिदल कुडी जिद्धी कुडी जड़ी अपनी हर जिद मनवान दी है वारस्या दा पंजाब इंता ही खुबसूरत मजमून ए असल वेच हीर वारस्या बारे ही मजमून है हीर वारस्या विच्चों पंजाब दा जो नक्षा साथे सामने आनदा है ओ इनने बियान कीता है सैफल मलूग वाल एक चाहत मिया मुहमद बख्ष दी सैफल मलूग ओदे बारे मजमून तरेंजन वाल एक चाहत साड़ा जड़ा टापिक सी पहला तरेंजन एमद राई दी किताब ओदे बारे एक नज़र दिल दर्यावा लिक चाथ दिल दर्यावी शायरी दा मजमूँआ हैं इसे तरह सने उडे ऐवी शायरी दा मजमूँआ हैं और एदे बारे एक मजमूँद पंजाबी तनकीदी अदब वेच चातियाँ दा मुकामों मर्तबा मटायन करो या चातियाँ दा तन्कीदी जायजा लवो या शरीफ को जाई बतोर नकाद किस किसम दे नकाद सी या किस किसम दी तन्कीद रहा लिखी जा झड़ा तो अँड़ा से है के 2-3 वरी क्येस्चिन आया चातियाँ नफसियाती तन्कीद दासोना नमुना ने थाबित करो लो जी जर्नले दे उते लिखड़ा है मैं नो बाई पार्ट्स कर देता है यानि जड़े एक एक टापिक्स दे मजबून से नो कठे डिसकस कर ले है सब तो पहले ओवराल इदी क्रेटेसिजम बारे शरीफ को जाई दा ना सामने आढ़ियाँ सारी पिशलीाँ पंजामा सठा वरेयां दी पंजामा सठा शाल दी पंजाबी जबान दी तारीख दी रवायत ते अनगिनत चराग दिल जेन दे रून और रोशन कारजन देने अनगिन अच्छा जी इस सहर दे हर मोड, हर जाविय, हर नजरी, हर तहरीक, हर फलस्फे दे पस मनजर या पेश मनजर वेच शरीफ कुझाई दी शक्सियत उना दा फिकर दे उना दी सोच इस सहर दे पस मेथ उना दी बानी ने, पंजबी शायरी जदी नजर दे बानी ने, सो उना तो बगयर पंजबी अदब जड़ाएओ, मुकमल नहीं होंदा अच्छा जी कोई भी फिल्ड, पंजबी जबान वे चुह मनवाला हर अमल, यानि शायरी, अदब, तहकीक, तनकीद, लिसानियात, लुगत दे दर्ज में, इस तहरीग या इदारे दे हवाले ना, जनम लेंदे ने यानि हर चीज वे चुना ने अपना जड़ाएं हिस्सा पाया हो, एक लेजन्ड दा रूप बटा के, पंजबी जबान ते अदब दे जिन्दा जावेद कलासीक दा दर्जा हासल कर चुके ने पंजाबी जबान नो उना होते हमेशा फखरते मान दवेगा, एक तुसी इनो अगर आते नहीं लेखना ते अन्ड वेज कंक्लूजन ची लेख सकते हो, या इंट्रो वेज वेज वे इनो अड़्यस्ट कर सकते हो, तनकीद जड़ी 1930 नेड़े ते ले हिंदुस्तानी जबान जाइजा लेया, यानि जड़े मैथियो आरनल्ड ने, टिया सेलियट ने जिस तरह या फिर पुराने नकादां विचो अरस्तु एफलातु ने, उना दी क्रेटिसिजम नो सामने राखके, मगर भी क्रेटिक्स नो, मगर भी वेस्टन क्रेटिक्स नो मदे नजर राखके तन तनकीद होते, उसे ही एक रांग दे छापे नजर आंदेने, पर दूजे दो रांग यानि तरकीब सान तहरीक ते नफसियाती तहरीक, इजए तनकीदी दबेस्थान सान जना दा मोजू ते नुक्ता नजर अपने तसलसल दी वज़ा नाल पढ़न वाले नो, मुतासर करदा यूंग ते एडलर दा आम तज़करा कीता जान दा सी, खालिस तनकीद ने का रहा, मिसाल दे तोर ते रिचर्ड टी ऐसेलियट ते एजरा पाउंड वगेरा दे ना भी सनक दे तोर ते पेश कीते जा सकते ने, ते जे लिसानियाद दा कोई मसला होवे ते जार्ज ग्रेरसन दा ना आना गोया लाजमी शर्त बन गया, याँ वो ट्रेंड जिसी जड़े यूरप तो मतासर हो के साड़े हिंदोस्तानी क्रेटेक्स ने अपनी तनकीद या क्रेटेसिजम बेच बेयान कीते, अच्छा जी वो पिशला ते पसमंजर सी आथो स्टार्ट होंदा है, दे मरत्बा हासल है कि उनना ने सब तो पहले अदबी तनकीद दाओं मियार पेश कीता जिदे वे जदीद तनकीदी दबस्ताना दे नक्ष बड़े वाजिया नजरियां देने, इस सारी किताब वेच किसे भी था, मगर भी मुसनफदा हवाला नहीं मिलेगा, उनना ने गाल जिनुगल समझने विच किदरे भी किसे किसम दी ओख्याई महसूस नहीं होंदी, अच्छा ये सारी गालता मकसद है वे, वो कहनदा शरीफ कुझाई साब जड़े ने पढ़े लिखे आलम फादल आदमी सी, उनना सारे मगर भी नकाद पढ़े, उनना दे जड़े रूल्स, सी उननों अपने फन पारे पढ़े पढ़े हुए, उनना दे इंप्लिमेंट करते गए, ने, मिसाल दे तोरते उनने रांजा एक विगड़े आबाल ते हीरे एक जड़े लकुडी, इस चीज नों, और या फिर मिया मुमत बख्षता जड़ा नजरीया है, उनना दी किताब बारे सैफल मलूग, आसी मिया साब दे टापिक वी डिसकस वी कीता सी, उनना दे बारे गालक अर्दे हुए, ना, नफसियाती तनकीद, एडलर, यूंग, ते फराइड, ए तेन बंदे ने नफसियाती तनकीद दे हवा लेना लनाम वर, उनना दे तनकीदी नजरियात नों, इस्तमाल कीता है, लेकिन उपढ़ के यसी वेख सकतने हैं कि एए वलाइड लर्दी थी, एए यूंग दा नजरिया है, या एए फराइड दे नजरियात ने, कमाल एह हुई होंदा है, अगर सारे उनना दा नजरिया लिख दे, उनना दे ना लिख दे दे, फिर इनना दे पंजाबी मजमून हैं, लेकिन उनना दे जड़े नजरियात ने, ओ इंप्लिमेंट कीते ने, चाहती हैं वेच कोल 15 मजमून है, जिना वेच पहले दो मजमून, यानि एक सी बदू, एक सी उन्ट, ते को जो पंजाबी दे शायरी दे बारे, पंजाबी जबान दे अदब द जड़ियां मख्सूस तब कियाने, मख्सूस सूरते हाल पैदा करके खड़ियां कीती हैं, यानि पंजाबी जबान दे प्रमोशन वेच, तरकी वेच, तरवीज वेच, जो जो रुकावटा ने, ओ इना मजमूना वेच होना, सामने ले आन दियां कोशिश कीती हैं, इदे न जड़ियां करन तो भी हिच किचाहट महसूस नहीं कीती, इस गाल दाहा वाला सी इस ख्याल वेच दी वज़ा नाल भी पेश कीता है, कि चातियां वेच पहले छे मजमून जड़े पंजाबी जबान या पंजाबी शायरी नाल अमूमी बहस करते ने, उना वे शरीफ कुझा जड़ियां गला पेश कीती याने, वाजवी सानु नवियां लग दी याने, यानि जो इना दा पॉइंट ओफ व्यू सी, या नुक्ता नजर सी, वो इना दो पहले होर किसे ने नई सी देता, यानि सारी नवियां गला नवी सिम्मत, नवी डायरेक्शन देती, इना मजमू पंजाबी अदब दे मुताले तो, उना ने ओ असू लखज कीते दे मनाई ने, जना दी रोशनी वेज पंजाबी दी पुरानी शायरी पंजाबी दी पुरानी शायरी दे असलूग दे तनकीद नो परकिया दे जांचिया गयाए, इस तरह जड़े नजरी या ख्याल आम ता जारी ने ओधे वी शरीफ को जाई होना ने जी इखतलाफ कीता है, ते किसे होर मुसनफदा सहारा लेंड दी कोशिश नहीं कीती, सूफी शायरा ने मुताले कोना दा पैराग्राफ जदीद तरीन मार्कसी नकादानो वी अच्छंबे वेच पादेंदा, यानी हैरानी वेच मुक्तला कर देंदा है, अच्छा जी मार्कसिजम और कारल मार्कस ते कारल मार्कस दी थियोरी ते ओधे तो जड़ा मार्कसी स्कूल ऑफ थार्ट क्रेटेसिजम दा पने हा, उन्नों मदे नजर रखते हुए, पंजाबी शायरी दा अनेलसिज या तज्जिया के में कर देने कुटेशन है, तुसी ये दे विच्छो कुछ थोड़ा बहुत जरूर कोट करना है, चाहे कुछ दो जुमले कर लगो, अगर उभी नहीं कर सकते ते फिर ऐवला अपने लफ़सां विच कर लेना, फिर कुटेशन फार्म ची नहीं आएगा, फिर पैराग्राफ ती सूरत वि सारी दुनिया दे साड़ा पंजाब वी नमा चोला बदलन दे आरहां वेच्चे, यानि सेकंड वर्ड वार तो बाद हुन तेजी नाल दुनिया तरकी वल और तबदीली वल जाहा रही है, साड़िया कोशिश होनी चाही दिये जैसी इस दुखिया संसार नो सुखी संसार ब बनान दी कोशिश करिये, जीमन दा रूला इजया कर दे ये जे लोग की दुनिया तो दूर नसंदी था में एस वेच दल्चस्पी लेन, यानि पंजाबी क्लासी की शायरी दा मकसद की है, काम्याब जिन्दगी गुजारना, तेनाल काम्याब आखरत भी, ओ कहन दे जीना, जिन्दगी गुजारना, इना असान कार दे ये, के लोग हसी खुशी जिन्दगी बसर करन, दुख दर्द, गम, तकलीफा, परिशानिया, मुसीपता नू पुल जान, दाख, अंगूर दी वेल नू कहन देने, बेल, वेल, इनी नीमी कार देती जाए, ये इस नू थू कोड आखन दी, लोड़ी ना पवे, है ना प्रोवर्ब हाथ ना अपड़े थू कोड़ी, यानि अंगूर की बेल तक हाथ ना पहुंचे देखा देना, अंगूर खटे हैं, ठीक है जी, ए उन्हें पंजाबी दी क्लासीकी शाहिरी दा अनेलसिस कीता है, के साथ सूफिया एक रा परीदा मैं जाने हैं, दुख मोज़ कूं, दुख सबाय जग, उच्छे चड़ के वेखिया थां करकर एहा अग। यानि तो पता लाग रहा कि दुख दर्द गरीब बंदे, माड़ा, इस तैसाल जदा तब का, लोईर मिडल कलास, लोकां दे दुख दर्द नो के में महसू आंदा है, आम तोरते, आसी शायदा है समझ नहीं आके जी लोरी गीद की है, कोज भी नहीं है, बच्चा रोंदा होई तो उन्हों चोपकराण वास देखाया जानदा है, ठीक है, उच्छा में मकसद होई है, लेकिन उदे विच पूरी तहजीब, पूरी सकाफत, कल्चर, विजडम, हिकमत, रिष्टे नाते, रेंड सेंड, खाण फीन, नफसियात, सोच, समझ, सब चीज, ओदे विच्चो सानू पता लगदा है, वक्त नहीं न साद मुराते बोलां दी जोत, अधी हजारां टेकसाली शायरां दियां लाटानू मात कर देना है, कहनदा हजारां द इतने ऐसाद मुरादे बोलने, अलडबलड बावे दा, बावा कनक ले आवेगा, बावी बै के छटेगी, मापूनियां वट्टेगी, बावी मन पकावेगी, बावा बैठा खावेगा, काका खिड़ खिड़ हसेगा, ऐस सिरफ लूरी नहीं है, एदे वहीं साड़ा पूरा पंज़ाजार साल पहले था, पंज़ाब दी तहजीब और सिकाफत बियान हो गई, यह ते कंबाइन फैमिली सिस्टम जड़ा साड़ा सी, वो पूरा बियान हो गया, अच्छा जी, पर एदे तो भी अचर्ज, अजीब, अनुखी, गाल एवे, के ना दा ता तालुक पास दे लोकां दे जजबात बता चल देने, एजड़े निके वड़े हवाले पेश कीते गएने ना तो एंदाजा हो गया के ना मजबूनावे शरेफ कुझाई दा रुजान कोज गोज तरकीब संद पसंद तहरीक वाले, ठीक है जी, बाकाइदा तरकीब संद नहीं सी, त लेकिन जड़े ना दे पॉइंट ओफ व्यू ए तनकीदी विचार नजरियात ने उतरकीब संद ना ने, शातियां वेज़ पंजाब दी अजीम ते अफाकी रुमानी दास्तान हीर रांजे दे मुतलिक पांजे मजमून शामिल ने, इना मजमूना वेज़े एक पासे ते ही लेकिन जड़े वारस शाह तो पहले थे बाद दे तखलीक काराना तकाबली तहकीग दे जरीए वारस दे फिकरी ते फनी अजमत नो वड़ाया गया ए ते दूजे पासे जदों, रांजे दे हीर दे किरदारा नो एक विगड़ा होया बाल, पांजे मजमून ने, पहली हीर बारे मकबल दा मजमून है दूसरा फिर हीर वारस्याद बारे मजमून है दो फिर एक रेक्टर्स बारे मजमून है रंजा एक विगड़े हुया बाल ते हीर एक जिदल कुली ते आखरी फिर मजमून सी वारस्याद पंजाब पंजे यी वारस्या दे किसे बारे ने ओदों सानू है समझे अंदी है कि वारस्या ने मश्रक दे रवायती शायरी दे मताबिक जिन्ना परिया दे किरदार पेश नहीं की दे यानि ऐसी वारस्या ने भी तरकीब सान्द शायर कह सकने है कि उन्ने जिन्ना, पूता, चुडेला और दूसरा प्यार, मुवबत, जुल्फोर, उखसार दे, गुलो, बुल, बुल दे ऐ चीजां जडियां साथ मश्रकी रवायत सी फार्सी शायरी, अर्बी शायरी, उर्दु शायरी ओ नहीं बलके उना ने रवायती शायरी तो हटके हीरवारस्य जडिया जडिया ऐसी शायरी कीती, जिदे वेचो पूरा पंजाब उनने जिन्दा जावेद पेश कर देता, जिदे वेचाये हुई है, विगडे हुए बाल दे जिदल कुडी दुनवान रखके, शरीफ कुजाई ने एक पासे वारस्यानों किरदार निगारी दे हवाले न खिराजे ते सीन पेश कीता है, ते नाली एडलर दा नालेया बगएर, उदे नजरियां दासर भी पूरी दरा वखा देता है, एह हुए नफसियाती रंग टानू, रंग टांग सानू, सैफल मलूग दे हवाले नाल भी, मिन्या मा मदबख्ष बारे नजर आंदा है, है मैं केमे कीता है, उन्हा किया है कि जड़ा मिया साब नो ऐसा से कमत्री मिली, सी एडलर दी थियोरी है, ओ, पर जया गाल भी ना होंदी ता, खबरे मिया साब, शायर भी ना होंदे, अपना आप मनवान दी खाए, शार एक विच होंदी है, कोई इसनो किसे तरह पूरियां करता ह कोई किसे तरह, कोई कम सवार के ते कोई कम विगार के, जैनो कोई जमांदरू खुड, नुक्स, फाल्ट, बिमारी होंदा है, ओ, अपना आप मनवान दी नाल दे नाल दे नालों बखरी रा कर लेंदे ने, इस तो स्याने यां अखान बनाया होया है, जै काने दे लंगे या होंदे, त्यास पास दे आवेच, उना दा मान किस गलों होंदा, शायरी नेकते उना दा मान वदा आदे ता दूजा जमांदरू रोग तो पैदा होन वाली, हींटा दी चिंता, ऐसा से कम तरे नो बोलान पर चान दा, काम दे ता, सारियां दबियां कुटियां रमजां, कई मायूसियां मिलियां सी, जिना कथार से जोना ने सैफल मलूक शेजादे दी सूरत वेच कीता, यनि उना नाड़ दे नाड़ो वखरा रहा कटे आ, उना कोई खुदकुशी नहीं कीती, अपनी जिंदगी दा खात्मा नहीं कीता, जंगलां वेच मजजूब देवाने फक हीर नहीं होगे, बलके एक ऐसा मास्टर पीस तखलीक कीता हुदा, ऐसा काम्याब हीरो बनाया, जिला कदी भी किसे भी जगा, हार नहीं मन्दा, शिकस्त नहीं खांदा, ठीक है, जिया मुश्कल नहीं है, पड़ोगे तो असानी नहीं समझ आदा जाएगा, इससे तरह एक म वारस्यादी हीर दा, मुख्तलिफ अस्पेक्ट पता लाग जान, उदे वीचो एक अस्पेक्ट वारस्यादा पंजाब, यनि असी पंजाब दा पूरा नक्षा उदे चो बेख सकने, मैं जड़ा तो आनू क्वेस्चन पड़ाया है, तियार करवाया है, एंसाइकलोपीडि पंजाब, उभी इससे तरह ही है न, उदे वेच भी एह हुई गल्ला बियान हुई याने, एस हकीकत ने गारी तो श्रीफ को जाई हो रहने, पंजाबी सकाफत जड़ी है, बे एक नमे चाले दी, पंजाबी सकाफत दे एक नमे चाले वालवी साठी रहबरी कीती है, यनि प उके में खतम हो दी जा रही है, सरमायादारी निजाम, जागीरदारी निजाम, उनुके में खतम करदा जा रहे हैं, उदे बारे मजमून दा अनेलसिस करदे हुई, या समेट दे हुई लिखते रहे हैं, हकीकत है वे, ये वारस्चादा, ये वारस्चादा हर करदार, उस सम वारस्या ने अपने किस्ष्ध जरीय बियान कीते ने अच्छा जी यहीरे, चाये रांजा, चाये कैदों, चाये चूचेके ऐस सारे वारस्यादा जोगी, वारस्यादा बालनाथ भी उससे समाज दी शेय ने, ओस दी था, पूंजी वाद मल रहे है पुझी वाद सर्मायादार जिस वेच ना टिले ना टिले आ दिया तूनिया यानि रंज बाल नाद दे टिले दे गया सी न उत्थे जागों ने जोग ले आ सी ना बाल नाद दे ना रंज वर्गे जोगी ऐस सब चीजां एक जैस हमाज वेच खप सक दियाने जिस वेच लोकानो वेल होवे जिस वेच लोकानो फुरसत होवे ते थामावी वेलियां लोगियां होन लोगियां खाली होन शेरां ते सडकां ते दुराटे पेंड़ां वेच अजे वी एस्दा खुरा लबदाए ता इसके सम्दियां चीजां शेरां तो दूर जड़े बेंडने उत्थे वेखियां जा सकतियां ने लेकिन वेखो जी जेह रखो या आई तो 80 साल पहले दे लिखे हुए मजमून ने उसवे ले जलग या ए जलवे नजर आ सकते सी आज कल ते बिलकुली खतम हो गए ने यानि जदो शरीफ कुझाई साब ने अपनी या क्रेटे से सम्दी किताब लिखी उननों जो कुछ नजर आया और महसूस होया यानि वारस्याई तैजीबों से काफ़च जड़ी सी ओं मार रही सी तो उनना इस मजमून दे जरीए उननों महफूज कर देता शैरां ते सडकाँ तो दुराडे पिंडां वेच अजे भी इस्दा खुरा लबदाए शोरार मिलदाए तैसे कार कि आसी पिंडां वेच रैण वाले वारस्यादी हीर नों पढ़के जो सवाद ले सकते हाँ वो शैरां वाले नहीं ले सकते ते जेस तरह दूजीया जबाना विच लोका नू पुराणे किसे का अणिया नाड़ो दिल्चस्पी नी रही उसे तरह अजब नहीं जे ए जे इना किसे हैं वालवी लोका ना मौाड कट जाए उसी वेखो 17 साल पहले उने मजमून लिखिया सी उस पे ले लोका ना इंटरस्ट है सी लेकिन आज कल तो वेखलव उस आड़ेकोल इंटरेइन्मेंट देने ज्यादा जरा है आ गए ने क्यों कौन इर वारस्षा सुनदा है ते कौन लोगी सुनदा है शैरां वेख आज भी वारस्टा नाल हैन वाले ते बठेरे होंगे पर जेना इसनू पड़ेया होवे उवे वेरले ही लब बनगे ठीक है जी क्लासीकी शायरी लोक रांग ते पंजाबी जबान ते अदब ते जाएजे दे नाल श्रीफ कुझाई हो रहने चातिया के ताब वे जदीद शायरी लोगी अपने मुताले दा हिसा बनाया है और उते बेच उना जदीद शायरी दे ते न मजमूए तरेंजण वाले एक जाद यानि आम अदरा इदी शायरी दा मजमूए तरेंजण देल दर्यावाले जाद ते सन्योडे सारे इना तिन किताबाँ जदीद शायरी बारे भी गलबात कीती है ठीक है जी आई दे बारे आप पढ़ ले लेना मुक्दी गल कंक्लूजन शरीफ कुझाई साथ दी इस किताब चातियां दे मुसन्फ ने यानी शरीफ कुझाई ने पंजाबी तनकीद वेज पहली वारी जदीद तनकीद दे नजरियां ते तहरीकां दा एक मजमूरी तासर पूरी डूंगे आई जिमेदारी ते इतमाद नार्थ पेश कीता होना किसे था आते भी जानबदारी कोलों काम नहीं लेया बलके अनबाइस्ट हो के जितो दिकर नफसियाती या तरकी पसान दे नजरियां दा ताल्ला की ओदे वेज इस गालतों इंकार नहीं कीता जा सकदा कि मुसनफ ता नजरियाती तोर देना दबस्ताना या नजरियां तो मुतासर होन दा सबूत मिलता है यानि क्रेटेसिजम जड़ी उना ने लिखी है उदे वेच सब कोज मुझूद है पता लगजा है कि उना नफसियाती तनकीदी दबस्तान ते मार्कसी तनकीदी दबस्तान तों भी काम लेया है पजाबी दी क्लासी की सिंफान दे मुताले वे जड़े असूल बनाए या बनाए नों बिलकुल असल निरूल खालिस ते ओरिजिनल हैसियत रखते ने तोना दिया जड़ा पंजाब दी बूरी मिट्री विच्छों फोट दी याने लिहादा श्रीफ को जाई दी शायरी बन दी ये ठीक है जी है इस तरह वैदा श्रीफ को जाई सावदा क्वेस्चन सी दूसरा टापिक मैं शुरू करना थोड़ी ब्रेक दो बाग